सभी ने बहुत ही बहत्रीन काम किया है और यहां तक कि हमारे बेजुबान दोस्तों डौक्स कोड्स के सदस्यों ने भी अध्भुत क्षंता का प्रदर्शन किया है आप सभी पर देश को बहुत गर्व है साथ्यों हमारी संस्कृति ने हमें वसुधेव कुटुमकम की सीख दी है और यह मंत्र जिस स्लोक से निकले हैं वो बहुत ही प्रेरख है अयम निजह परोवेति गाना लगुचेत साम उधार चरिता नाम तुवसुधेव कुटुमकम अर्थाथ बढ़े रदेवाले लोग अपने पराये की गणना नहीं करते उधार चरित्रवानों के लिए पूरी पृत्वी ही अपना परिवार होती है यानि वो जीव मात्र को अपना मान कर उनकी सेवा करते हैं साथियों तुर्किये हो या फिर सिर्या हो पूरी टीम ने इनी भारतिय समस्कारों का एक प्रकार से प्रगटी करण किया है हम पूरे विश्व को एक परिवार मानते हैं ऐसे में परिवार के किसी भी सदसे पर अगर कोई संकट आएगी तो भारत का धर्म है भारत का करतव्य है उसकी मदद के लिए तेजी से आगे बढ़ना देश कोई भी हो अगर बात मानवता की है मानिविय संबेदना की है तो भारत मानव हित को ही सर्वो पर ही रखता है साथियों प्राकृतिक आपदा के समय इस बात का बहुत महत्व होता है कि सहायता कितनी तेजी से पहुँचाई गई जैसे एक्सेनेल की समन गोल्डन अवर कहते है इनका भी एक गोल्डन टाइम होता है सहायता करने वाली टीम कितनी तेजी से पहुँची तूर्किये में भूकम के बाद आप सभी जितनी जल्दी वहाँ पहुँचे इसने पूरे विश्व का ध्यान आपकी और खीचा है ये आपकी प्रिपेड़ेस को दिखाता है आपकी ट्रेनिंग की कुशलता को दिखाता है पूरे दस दिनों तक जिस प्रकार आपने पुरी निस्ट्रा से वहाँ हर चुनोती का सामना करते हुए काम किया वो वाग कई प्रेना दायक है हम सभी ने वो तस्विरे देखी है जब एक माँ आपका माथा चुम करके आशिरवाद दे रही है जब मलबे के नीचे दबी मासुम जिन्दगी आपके प्रयास होसे फिल खिल खिला उठी मलबे के बीच एक तरह से आप भी वहाँ मौत से मुकामला कर रहे थे लेकिन मैं ये भी कहूंगा कि वहाँ से आने वाली हर तस्वीर के साथ पुरा देश घर्व से भर रहा था वहाँ गई भारतिय टीम ने प्रोफेशनलिजम के साथ साथ मानविय संभाधनाओं का भी जो समावेश किया है वो अतुनिया है ये तब और भी बहुत काम आता है जब व्यक्ति ट्रॉमा से गुजर रहा होता है जो कोई अपना सब कुछ घावा कर होश में आने की कोशिश कर रहा होता है ऐसी परिस्तित्यों में सेना के होस्पिटल और उसके हमारे कर्मियों ने जिस सम्वेशना से काम किया वो भी बहुत ही प्रस्वंस्रिया है साथियों 2001 में जब गुजराद में भूकम पाया था और उसे पिछली शतादी का बहुत बड़ा भूकम माना जाता था ये तो उससे भी कही गुना बड़ा है जब गुजराद का भूकम पाया तो बहुत लंबे समय तक महां एक वालिंटेर के रुप में बचाओ कारियों में जब जुड़ा था मलवा हटाने में जो दिक्कते आती है मलवे में लोगों को खोजना कितना मुश्किल होता है खाने पिने की दिक्कत कितनी होती है दवाईयों से लेकर अस्पताल की जो जरूरत होती है और मैंने तो देखा था बूच का तो पुरा अस्पताल ही वस्त हो गया था याने पूरी व्यवस्ता ही तबाह हो चुकी थी और उसका मुझे फर्स्टन एक्ष्पियेंस रहा है वैसे ही जब 1979 में गुजरात में ही मोर्भी में मच्छू डेम जो बान तूटा पूरा गाउं पानी से तबाह हो गया पुरा शहर मोर्भी तबाही मच्छी थी सेक्ड़ों लोग मारे गए था एक वल्लिंटर के रुट में तब भी मैं वहाँ महिनों तक रहकर के ग्राउंड पर काम करता था मैं आज अपने उन अनुभावों को याद करते हुए कल पुरा कर सकता हूँ कि आपकी मेहनद कितनी जबर्दस्त होगी आपका जजबा आपकी भावनाएं मैं भली भाते फील कर सकता अब काम वहाँ करते थे मैं हानुभों को तदा कैसे करते हुए और इसलिए आज तो मोका है कि मैं आपको सेल्यूट करूँ और मैं आपको सेल्यूट करता हूँ साथियों जब कोई अपनी मदद खुद कर सकता है तो आप उसे सेब्सर्विशन कह सकते हैं लेकिन जब कोई दूसरों की मदद करने में सक्षम होता है तो वो सेल्फलेस होता है ये बात व्यक्तियों पर ही नहीं बलकि राष्ट्रों पर भी लागू होती है इसलिए भारत ने बीते वर्षों में सेल्फ सफिशन्सी के साथ साथ सेल्फलेस्टनेस की पहचान को भी शसर्ट किया है तिरंगा लेकर हम जहां भी पहुंचते हैं वहां एक आश्वासन मिल जाता है कि अब भारत की टी में आचुकी है तो हालात ठीक होना शुरू हो जाएगे और जो सीरिया का उधान बताया कि जो बक्सेक में जो द्वज लगा था बक्सा उल्टा था तो औरेंज का लर नीचे था केसरिया लर नीचे था तो वहां के नागरिक ने उसको ठीक करकर के और गर्व से कहा कि मैं हिंदुस्तान के प्रतिक आदर से धन्वात करता हूँ तिरंगे की यही भूमे का हमने कुछ समय पहले यूक्रेन में भी देखी जब भारतिय नागरिकों के साथ साथ संकट में फसे अनेक देशों के साथ को के लिए भारत का तिरंगा ढाल बना आपरेशन गंगा सब के लिए आशा बन करके उसे एक बहुत बड़ी एक मिसाल कायन की अफगानिस्तान से भी बहुत ही विपरित परिस्तितियों में हम अपनों को सरकुशल लेकर के वापिस आए हमने ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया हमने यही कमिट्मेंट कोरोना वैश्विक महामारी में देखा अनिस्चित्ता भरे उस माहुर में भारत ने एक एक नागरी को स्वदेश लाने का बिड़ा उठाया हमने दूसरे देश के बहुत से लोगों की भी मदद गी यह भारत ही है जिसने दुनिया के सैक्ड़ों जरूरत बन देशों को जरूरी दवाए वैक्सिन पहुँचाई इसलिए आज दुनिया भर में भारत के प्रती एक सद्भावना है साथियों, अपरेशन दोस्त, मानवता के प्रती भारत के समर्पांग और संकट में फसे देशों की मदद के लिए ततकाल खड़े होने के हमारे कमिट्मेंट को भी दर्शाता है दुनिया में कहीं भी आपदा हो भारत फर्स्ट रिस्पॉंडर के रुप में तयार मिलता है नेपाल का भूकम्भ हो मालदिव में, स्रिलंका में संकर राये हो भारत सबसे पहले मदद के लिए आगया है अब तो भारत की सेनाओं के साथ साथ एंडियारेप पर भी देश के अलावा दूसरे देशों का भरोसा बढ़ता जा रहा है मुझे खुशी है कि बीते वर्षों में एंडियारेप ने देश के लोगों में एक बहुत अच्छी साथ मनाई है देश के लोग आपको देखकर ही कहीं पर भी संकट के संभावना हो साइकलोन हो जब जैसे आपको देखते हैं तो आपकर विश्वास करना सुरू कर देते हैं आपकी बात मानना सुरू कर देते हैं संकट की किसी गड़ी में, चाहे वो साइकलोन हो, बार हो, या फर भुकम जैसे आपना हो, जैसे ही एंडिय अरब की वर्दी में आप और आपके साथ ही फिल्ड पर पहुंचते हैं, लोगों की उमिद लोट आती हैं, विश्वास लोट आता है, ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्दी हैं, जब किसी फोर्स में कुसलता के साथ सम्वेदन सिल्चा जूड़ जाती हैं, उसका एक मानुवे चहरा बन जाता है, तो इस फोर्स की ताकत कई गुणा बढ़ जाती हैं, एंडिया आरेपी इसके लिए मैं विशेश रुप से प्रसंसा करूंगा, साथियों, आपकी तैयारियां को लेकर, देश आस्वस्त हैं, लेकिन हमें यही नहीं रुपना है, हमें आपदा के समय, राहत और बचाव के अपने सामर्थ को और अधिक बढ़ाना है, हमें दुनिया के सर्वस्रेश्ट राहत और बचाव दल के रुप में, अपनी पहचान को ससक्त करना होगा, और इसलिए मैं जब आप से बात कर रहा था तो लगातार पूछ रहा था, कि अन्य देशों के लोग जो है थे, उनका वर्ग कल्चर, उनका स्टाइल अप फॉंक्शनिंग, उनके इक्विप्मेंट, क्योंकि ट्रेडिंग जब फिल्ड के काम में आती है, तो शार्पनेश और बढ़ जाती है, इतना बड़ा हाथ्षा आपके पहुंचने से, एक प्रकार से, एक सम्वेदना के नाते, जिम्मेवारी के नाते, मानोता के नाते, हमने कान्तों किया, लेकिन हम बहुत कुछ सिख करके भी आए है, बहुत कुछ जान करके भी आए है, इतनी बड़ी भायानक क्यालेमिटी के बीच में, जब काम करते हैं तो दस चीजे हम भी observe करते हैं सोते हैं ऐसा ना होता तो अच्छा होता ये करते तो अच्छा होता वो ऐसा करता है चलो मैं भी ऐसा करो और वो ही हमारी शम्ता भी बढ़ाता है तो दस दिवस तुर्किये के लिए उगों के लिए तो documentation होना चाहिए बारी किसे documentation करना चाहिए और उस में से हम क्या नया सिख सकते हैं अभी भी कौन सी ऐसी challenge जाती है कि जिसके लिए हमें हमारी ताकत और बढ़ानी पड़ेगी हमारी शंता बढ़ानी पड़ेगी अब जैसे इस बार हमारी बेटियां गई पहली बार गई और मेरे पास जितनी खबर है इस बेटियों की मौझूदगी ने भी वहां के नारी जगत के अंदर एक और विश्वास परदा किया वो खुल कर के अपनी सिकाहते बता पाई अपना दर्द बता पाई अब पहले कभी कुछ सोचना नहीं था इतना बड़ा कठीन काम है इन बेटियों को क्यों परिशान करें लेकिन इस बार निर्ड़ा किया गया और हमारी बेटिया संख्या हमारी सिम्वित लेकिन ने थे लेकिन वहां पर नाता जोडने में हमारा ये इनिशेटिव बहुत काम आया जी मैं मानता हूँ कि हमारी अपनी तैयारी जितनी बहतर होगी हम दुनिया की भी उतने ही बहतर तरीके से सेवा कर पाएंगे मुझे भी स्वास है साथियों आप बहुत कुछ करके आये है और बहुत कुछ सीख करके भी आये है आपने जो किया है उसे देश का मान सम्मान बड़ा है आपने जो सीखा है उसको अगर हम इंस्टिटूस लाइज करेंगे तो आने वाले भविश्य के लिए हम एक नया विश्वास पैदा करेंगे और मुझे पक्का भरोसा है आपके हरे के पास एक कथा है कि एक अनुभव है कुछ नुकुछ कहने को है और मैंने पूस्ता रहता था मुझे खुशी होती थी कि हमारी टोली के लोग सब सलामत रहे तबियत भी अच्छी रही क्योंग ये भी चिंता रहती थी कि बहुती वेदर टेंपरेचर समस्य आए और बहाँ कोई वबस्ता नहीं होती जहां इस प्रकार का हाथशा होता है बहाँ से संभव ही नहीं होता है किसी के लिए संभव नहीं होता है लेकर ऐसी स्थिति में भी कठिनाईयों के बीच भी काम करना और आप देश के नाम को रोशन करके आए है आप बहुत कुछ सीख करके आए है जो आने वाले दिनों में काम आएगा मैं फिर एक बार रते से बहुत बहुत अभिनान करता हूँ मैं जानता हूँ आज आज ही आए हो ठक करके आए होगे लेकिन मैं लगाता पिज़े दर दिन आपके संपर्क में था जानकारिया लेता रहता था तो मन से मैं आपसे जुड़ा होगा था तो मेरा मन कर गया कि घर बुलाओं आपको आपका अभिन्यंदन करूँ इतना बढ़िया काम करके आए है मैं फिर से एक बार आप सबको सेल्यूट करता हूँ धन्यवाद